दोस्तों, jio financial service ने अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है। रिजल्ट में इस बार प्रॉफिट और रिवेन्यू में कमी आई है। क्या इस रिजल्ट को देख के हमें डरना चाहिए? जिस तरह से आज गिरावट हो रही है, लोग पैनिक सेलिंग भी कर रहे हैं और कुछ लोग जो बहुत ज़बरदस्त तेजी बनी है तो बड़े फंड हाउस प्रॉफिट बुकिंग भी कर रही है। तो क्या इस गिरावट का फ़ायदा उठा के हमें इस रिजल्ट के बाद इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? अच्छे से रिजल्ट को समझेंगे, इसके अंदर की बारीक बातों को समझेंगे, जिससे आपको ये रणनीति बनाने में आसानी हो जाएगी आगे क्या इसकी स्ट्रेटेजी हो सकती है, क्या jio financial service एक बड़ा रिटर्न देने को तैयार है। तो अलग-अलग ब्रोकरेज हाउस की क्या राय है jio financial service को लेकर और मैनेजमेंट का क्या कहना है, इन सारी बातों को जानेंगे और अच्छे से रिजल्ट को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और क्या ये हमारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि हम इस लेवल पे खरीदारी कर ले, आने वाले समय एक अच्छा रिटर्न हमें दे सकता है, इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग 11 बजे के आसपास का टाइम है। jio financial service की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत ही निगेटिव हुई 254 पर। अब आप देख सकते हो कि क्लोजिंग कल की 266 के आसपास थी, गिरावट के साथ शुरुआत हुई और उसके पीछे बहुत सारे यूट्यूबर्स ने एक पैनिक माहौल भी बना दिया था कि लोअर सर्किट लगेगा, लोअर सर्किट लगेगा। लेकिन अगर आपने हमारा कल का वीडियो देखा होगा तो मैंने कहा था कि रिजल्ट में इतनी कोई कमजोरी नहीं है। अब अच्छे से पूरा रिजल्ट को एनालिस करना तो उसके लिए फिर से वीडियो जरूरी है। लेकिन कल ही मैंने कहा था कि डरने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी लोग पैनिक कर जाते हैं और तेज़ी बहुत बनी है तो प्रॉफिट बुकिंग भी नेचुरली ज़रूरी है। कल ऑल टाइम हाई बनाई थी इसने, तो देख सकते हो कि 258 का फिर भी हाई बना आज का, लो है वो 251 का है। इस समय 253 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 5.12% की गिरावट है। हो सकता है थोड़ी गिरावट और बढ़े, तो एक तरह से ये आपके लिए मौका ही है निचले लेवल पे खरीदारी करने का। अब ये जो आज जो गिरावट हुई इसके पीछे सिर्फ रिजल्ट ही जिम्मेदार नहीं है, इसके पीछे कल ही इसने एक फ्रेश ऑल टाइम हाई भी बनाई थी, ये भी आप देख सकते हो। आप देख सकते हो कि आज 251 का लो और हाई का 258 का है, 52 वीक का लो 202 का और हाई 269 का जो इसने कल बनाया था। तो स्टॉक ने एक ज़बरदस्त तेज़ी लगाई, दौड़ दौड़ लगाई, तो अब ये प्रॉफिट बुकिंग है जिसमें कोई चिंता की बात नहीं है। इसकी परफॉर्मेंस देख के आप समझ सकते हो। 9 जनवरी को स्टॉक 242 के आसपास था, जहाँ पे 0.1% की गिरावट हुई थी। 10 जनवरी की बात करें 240 के आसपास स्टॉक आया, जहाँ पे 0.5% की गिरावट हुई। लेकिन 11 जनवरी को स्टॉक 251 के आसपास आया, जहाँ पे 4.4% की शानदार तेजी बनी। 12 जनवरी को स्टॉक 255 के आसपास आया, जहाँ पे 1.4% की फिर से तेजी बनी। और 15 जनवरी को स्टॉक सीधा 266 पर पहुंचा 4.6% की तेजी के साथ, लेकिन इंट्राडे में 269 तक भी गया। तो ये जो तेजी बनी है आप ये देख सकते हो, कम से कम 12% की तेजी है जो तीन ट्रेडिंग सेशन में बनी है। अब इतनी बड़ी तेजी के बाद तो प्रॉफिट बुकिंग तो बिल्कुल आएगी, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
आज वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा ही है। पिछले एक महीने पहले इसका टू करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम होता, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल एट करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम होता, थ्री करोड़ डिलीवरी बेस काम होता और आज सुबह सुबह साढ़े दस के आसपास ही फोर करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है, यानी वॉल्यूम कल जितना होने की पूरी संभावना है। अब रिजल्ट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम सेल्स की बात करें तो इस बार फोर हंड्रेड फोर्टीन करोड़ का कंपनी का टोटल सेल्स है। पिछले सितंबर में ये सिक्स हंड्रेड एट करोड़ के आसपास था, लेकिन जून में फोर हंड्रेड फोर्टीन करोड़ के आसपास ही था। तो अगर हम जून से कंपेयर करें तो सेल्स उतना ही है, उसमें कोई गिरावट नहीं हुई है। ये सबसे बड़ी गौर करने वाली बात है। अब कंपनी के खर्च की बात करें, इस बार 94 करोड़ का कंपनी को खर्च हुआ है। पिछले क्वार्टर में मात्र 66 करोड़ के आसपास था और जून क्वार्टर में 38 करोड़ के आसपास था। तो कंपनी का खर्च भी बढ़ा क्योंकि कंपनी अब बिजनेस को शुरू करने जा रही है, पटरी पे आने वाला, नई नई अपॉइंटमेंट हो रही है, कुछ नई और एसेसरीज खरीदी जा रही है कंपनी के लिए, कुछ सारे के सारे सेटअप किए जा रहे हैं, तो ये खर्च बढ़ा है। ये भी आपको ध्यान रखना है, इस बार भले रिवेन्यू कम हो लेकिन साथ में कंपनी का खर्च में भी बढ़ोतरी हुई है। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देख ले तो जून में 376 करोड़ के आसपास था, सितंबर में ये 542 करोड़ तक पहुंचा। इस बार ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम रहा है, 320 करोड़ के आसपास रहा है और इसके पीछे वजह की बिजनेस अभी शुरू होना शुरू हुआ है। अब यहाँ पे अदर इनकम देखें तो यह आंकड़ा सबसे बड़ा गौर करने वाला है। जून 2023 में 67 करोड़ की अदर इनकम थी और सितंबर में पिछले क्वार्टर में ये 218 करोड़ के आसपास थी। इस बार मात्र 67 करोड़ की ही अदर इनकम है। तो ये सबसे जो बड़ी गौर करने वाली बात है, जो प्रॉफिट में कमी आई है तो ये आप समझ ही सकते हो, कम से कम ये बड़ी अमाउंट है। ये 218 करोड़ जो अदर इनकम पिछली बार थी, इस बार अदर इनकम कम है। तो ये 150 करोड़ का जो आप देख सकते हो कि सीधा जो प्रॉफिट के अंदर कमी आई है तो वो तो अदर इनकम की वजह से, क्योंकि पिछली बार जो ये बड़ी भारी भरकम प्रॉफिट मिली तो उसमें अदर इनकम का भी योगदान था। इस बार अदर इनकम कंपनी की कम है। अब यहाँ पे देखो कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स 427 करोड़ था जून में, इस बार 381 करोड़ के आसपास रहा है। पिछले बार ये 754 करोड़ के आसपास था। तो इस बार देख सकते हो कि प्रॉफिट बिल्कुल कम हुआ, ये तो बात क्लियरली समझ में आ रही है। नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखें तो 332 करोड़ था जून क्वार्टर में, यानी क्वार्टर वन में। क्वार्टर टू में ये 668 करोड़ के साथ इस बार 294 करोड़ के आसपास है। तो इसको आपको इस आंकड़े को खास ध्यान से देखना है। बिजनेस अभी शुरू हुआ है कंपनी का और उसके बावजूद भी अगर 294 करोड़ का शानदार प्रॉफिट बताया तो इसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में इसका असली बिजनेस हमें देखने को मिलेगा, तब इसकी आंकड़े हमें बहुत ज़्यादा सुधरते हुए दिखाई देंगे। अभी भी इन्होंने शुरुआत की है, तो ये आपको खास ध्यान रखना, कंपनी ने कोई लॉस नहीं बताया, बड़ा प्रॉफिट बताया, 300 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कम नहीं होता है। अब यहाँ पे सेंट्रम ब्रोकिंग का कहना है कि इस बार जो देख सकते हो कि 56% का जो अगर आप देखें तो एक प्रॉफिट में बड़ा गिरावट देखने को मिले, तो इसके पीछे वजह कि जो रिलायंस कंपनी की तरफ से इनको डिविडेंड दिया था वो डिविडेंड इस बार नहीं मिला है। यानी पिछले क्वार्टर में वो डिविडेंड ऐड था, इस बार इसको पूरा डीमर्जर करने के बाद अलग कर दिया गया। अब ये रिजल्ट इसका सेपरेट है, जिसमें रिलायंस का तरफ से जो कंपनी को डिविडेंड दिया, पे आउट किया जाता था, वो डिविडेंड नहीं मिला है और इसी वजह से इस बार ये जो प्रॉफिट है ये कम हुआ है।
तो ये भी एक बड़ा रीज़न है प्रॉफिट कम होने का। सेंट्रम ब्रोकिंग का कहना है कि अब एक मजबूत लीडरशिप तैयार हो चुकी है, बिजनेस आने वाले समय तेज़ी से बढ़ेगा, लेंडिंग का बिजनेस हो या फिर इंश्योरेंस का बिजनेस जो तेज़ गति से बढ़ेगा और उसके बाद में यहाँ पे आंकड़े बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धक होंगे। तो इस रिजल्ट को लेकर हमें ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। जियो फाइनेंशियल सर्विस ने 27 अलग अलग इंश्योरेंस कंपनी के साथ में बिजनेस टाइप किए। आने वाले समय जनरल इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस के अलग अलग प्रोडक्ट लॉन्च किए जाएंगे जो काफ़ी शानदार होंगे। दूसरी जो बाजार में इस समय जो कंपनियां उनके मुकाबले बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव तरीके से ये अपने बिजनेस को लॉन्च करेंगे और उससे इनका बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ सकता है। इसके अलावा कंपनी का ब्रोकिंग का बिजनेस शुरू होगा, पेमेंट बैंक का बिजनेस शुरू होगा। इसके अलावा कंपनी एक डेबिट कार्ड लॉन्च करने जा रही है और ये आने वाले समय में इनके बिजनेस को और चार चांद लगाएंगे। तो हर तरह से डिजिटल पेमेंट सोल्यूशन करने का जो काम काज शुरू होगा। इसके अलावा जियो वॉइस बॉक्स और इसके अलावा कुछ डायनामिक क्यूआर कोड के माध्यम से बिजनेस शुरू करने की जब तैयारी शुरू हो गई है, एक शानदार ऐप लॉन्च होने वाली है। ये सारे बिजनेस अब शुरू होंगे तब इस रिजल्ट को हम असली समझ पाएंगे असली तरीके से। तो यहाँ पे जेफरीज का भी कहना है कि आने वाले समय में बिजनेस अभी शुरू होने वाला है। ये इस बार जो प्रॉफिट बताया ये अभी तक शुरुआत है, ये तो अभी बिजनेस इनके शुरू भी नहीं हुए। जब बिजनेस शुरू हो गए तब असली रिजल्ट हमारे सामने होगा। अभी इनका पेमेंट बैंक का बिजनेस शुरू होगा, इनका इंश्योरेंस का बिजनेस शुरू होगा और ऐसे में इनका जो ग्रोथ की स्टोरी तब हमें पता चलेगी, यानी आने वाले दो क्वार्टर के बाद ही हम असली रिजल्ट के बारे में सोच सकते हैं। तो कुल मिला के इस बार रिजल्ट जो है उसमें ज़्यादा निराश होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि बिजनेस अभी तक शुरू पूरे हुए नहीं है। और यही बात सी एल एस ए की तरफ से भी कही गई है कि आने वाले समय बड़ा विजन है, कंपनी बहुत तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ाएगी, एक मजबूत लीडरशिप तैयार हो चुकी है और ये कंपनी का कारोबार तेज़ी से अब बढ़ेगा। कंपनी इस समय लेंडिंग बिजनेस पे ज़्यादा फोकस कर रही है, जिसमें कंपनी अलग-अलग तरह के हर तरह लेंडिंग प्रोवाइड करती है, जिसमें आप देखें तो फ़ोन हो, लैपटॉप हो, दूसरी तरह के जो कंज्यूमर ड्यूरेबल प्रोडक्ट है उसके ऊपर कंपनी लोन दे रही है। इसके अलावा लोन अगेंस्ट शेयर्स और होम लोन के ऊपर कंपनी फोकस करी है। यह आने वाले समय बिजनेस को और तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। जियो फाइनेंशियल की बात करिए, अलग-अलग जियो ग्रुप की जो कंपनियां उसका एक जॉइंट वेंचर है, जिसमें आप देखें Jio finance, Jio payment solution limited, Reliance industries investment and holdings limited, Jio insurance broking, Jio infrastructure management service, Jio information aggregated service, Reliance industries and holdings, petroleum trust, JV firm, ये सारी जियो पेमेंट बैंक वगैरह ये कंपनियां शामिल है। इन सबको मिला के ये कंपनी बनाई गई है। कंपनी ने एक बड़ा फैसला और किया, रूपाली अधिकारी सावंत को ग्रुप हेड इंटरनल ऑडिट बनाने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी है और 5 जनवरी से उनकी जो अपॉइंटमेंट है वो मान्य होगी। साथ में सुधीर रेड्डी गोवुला को ग्रुप चीफ कंप्लायंस ऑफिसर बनाया गया है। उनका कार्यकाल चार साल का होगा और पंद्रह जनवरी से शुरू होगा। तो कुछ भैया बड़ी अपॉइंटमेंट हुई है। अब आप समझ सकते हो कि बिजनेस की जरूरत होगी। आपको ये बात को भी खास ध्यान रखना है कि फरवरी महीने से ये लार्ज कैप में शामिल हो जाएगा, यानी कंपनी लार्ज कैप बन जाएगी और उसके बाद में बहुत सारा फ्रेश इन्वेस्टमेंट आना शुरू होगा। जो कंपनियां सिर्फ लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करते हैं उनका इन्वेस्टमेंट भी आना शुरू होगा। तो फरवरी से इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़नी शुरू होगी और इसीलिए ये मौका अच्छा है कि एक तरह से इसमें आपको डिप में खरीदारी करने को मिल रही है, आपको इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ, जिसकी वजह से ये पूरा आप देखो गिरावट का माहौल बना। सुबह सुबह कुछ बड़े फंड हाउस ने प्रॉफिट बुकिंग किया। सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से सिक्स लाख फाइव थाउजेंड शेयरों की बिकवाली हुई। उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई और उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री की प्राइस से सेवन लाख शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी फोर की प्राइस से three lakh sixty eight thousand शेयरों की एक खरीदारी हुई। तो फिर उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से फोर लाख शेयरों की फिर से बिकवाली हुई। यानी सुबह सुबह ही किसी बड़े फंड हाउस ने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली है, जिसने निचले लेवल से खरीदारी की होगी। फिर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री की प्राइस से थ्री लाख एटीन थाउजेंड शेयरों की खरीदारी हुई। तो उसी समय नौ बजकर पंद्रह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से थ्री लाख शेयरों की फिर से बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर तीस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स की प्राइस से थ्री लाख थर्टी थाउजेंड शेयरों की बिकवाली हुई। तो फिर उसी समय नौ बजकर इकतीस मिनट के आसपास टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव के प्राइस से two lakh thirty one thousand शेयरों की बिकवाली और हुई। फिर दस बजकर नौ मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी फोर की प्राइस से टू लाख शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर दस बजकर बाईस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री के प्राइस से टू लाख शेयरों की एक बिकवाली और हुई। फिर दस बजकर तेईस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री की प्राइस से two lakh fifty seven thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। तो ये आप क्लियरली समझ सकते हो सुबह सुबह बिकवाली हुई है, जिसकी वजह से ये गिरावट का हमें थोड़ा सा माहौल बनता हुआ दिखा है। इसमें ऑल टाइम हाई कल बनाई थी, उसके बाद में कुछ बड़े फंड हाउस ने जिसने निचले लेवल से खरीदारी की थी, इस रिजल्ट को देख के उनको लग रहा था कि गिरावट होगी क्योंकि माहौल बन गया था, तो उन्होंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग किया। लेकिन बहुत जल्द यहाँ पे फिर से एक शानदार तेजी बनेगी। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि डिप में खरीदारी करें। आने वाले समय jio financial service आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.